डियर स्टूडेंट्स, वीडियो वीडियो में हम लोग exercise 2.4 optional के क्वेश्चन सोल्व करेंगे। इस एक्सरसाइज में बेसिकली आपको क्यूबिक पॉलिनोमियल से रिलेटेड क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन को रीड करते हैं। Verify that the numbers given alongside of the cubic polynomials give below are their zero. यहाँ पे जो नंबर्स दिए हुए हैं इस क्यूबिक पॉलिनोमियल्स के जीरो हैं कि नहीं आपको वेरीफाई करना है, और साथ में इसके रिलेशन भी वेरीफाई करना है। रिलेशन किसके बीच में? जीरो एंड कोएफिशिएंट के बीच में। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट सोल्व करते हैं। गिवन क्या है आपका? गिवन है पी एक्स। ये जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है आपका two x cube minus sorry plus x square minus five x plus two. ठीक है, पॉलिनोमियल दिया हुआ है और आपको चेक क्या किस पे करना है, कौन कौन सा नंबर पे चेक करना है, one by two one minus two पे। ठीक है, तो हम इस वैल्यू पे पॉलिनोमियल का वैल्यू निकालते हैं। अगर पॉलिनोमियल का वैल्यू जीरो हो जाएगा तो हम लोग बोलेंगे कि यह जो नंबर है इस पॉलिनोमियल का जीरो का जीरो है। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं P one by two. P one by two निकाल लेते हैं। इस पॉलिनोमियल का वैल्यू वन बाई टू पर चेक करते हैं तो two into one by two का क्यूब करेंगे प्लस वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे minus five into one by two plus two. जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे आपको वन बाई टू पुट करना है। यहाँ पुट कर दिए हैं, बढ़ाइए क्या मिलेगा, two into one by eight. ठीक है, हो गया, प्लस यहाँ पर हो जाएगा one by four minus five by two plus two. ठीक है, अब यहाँ से ए कट गया, आ गया आपके पास one by four plus one by four minus five by two plus two. अब सबका एलसीएम ले लेंगे तो क्या मिलेगा, फोर फोर टू और नीचे वन समझना है, तो यहाँ फोर एलसीएम हो गया, वन प्लस वन हो गया। ठीक है, और यहाँ पे माइनस कितना हो गया, टेन हो गया। ठीक है, और यहाँ पे एट हो गया। तो आप लिखेंगे वन वन टू और एट टेन हो गया, तो टेन में से टेन माइनस करेंगे by four that is zero by four that is zero. तो इस पॉलिनोमियल का वैल्यू वन बाई टू पे जीरो आ गया। ठीक है, अब निकालते हैं वन पे, तो पी वन निकाल लेते हैं। पी वन निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, टू इंटू वन का क्यू, ठीक है, प्लस वन का square minus five into one plus two. Solve कीजिए तो टू वन का क्यू करेंगे तो वन ही आएगा, वन का स्क्वायर वन हो गया, माइनस फाइव प्लस टू हो गया। यहाँ देखिए टू वन जा टू, तो two plus one minus five plus two, तो यहाँ सबको ऐड कर दो, five minus five equal to zero, ठीक है। इस पे भी जीरो आ गया, पी वन पे भी। अब आपको चेक करना है पी माइनस टू पे, तो टू इंटू माइनस टू का क्यू करिएगा, प्लस माइनस टू का स्क्वायर करिएगा, माइनस फाइव माइनस टू लिखिएगा, प्लस टू, जहाँ जहाँ एक सौ वहाँ माइनस टू रखना है आपको, ठीक है। तो टू देखिए माइनस टू का क्यू करिएगा तो कितना जगह माइनस एट आ जाएगा, प्लस देखिए माइनस टू का स्क्वायर करिए तो प्लस में फोर हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा गुना करने पे, तो यहाँ प्लस टेन हो गया, प्लस टू हो गया, समझ रहे हैं। अब यहाँ से माइनस सिक्सटीन हो गया और प्लस यहाँ देखिए सिक्सटीन हो गया, यहाँ जीरो आ गया। तो क्या देख रहे हैं, ये तीनों वैल्यू पे इस पोलिनोमियल का वैल्यू जीरो हो रहा है। तो यहाँ से आपको क्या बोल सकते हैं, क्या जो गिवन नंबर से ये जीरो है कि नहीं, तो यस बोलेंगे, hence one by two one and minus two are zeros of given polynomial, given polynomial. इस पोलिनोमियल का ये जीरो हो गया। चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे हो गया। इसी क्वेश्चन में अगर जीरो है, ठीक है, तो आपको वेरीफाई करना है रिलेशन। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं बता दूं अब जनरल कि क्यूबिक पोलिनोमियल में रिलेशन जो होता है जीरो और कोएफिशिएंट के बीच में, वो क्या होता है यहाँ पे हम लोग देखते हैं। तो general form of cubic polynomial को हम लिखते हैं, ये होता है a x cube plus b x square plus c x plus d. वह कंडीशन है a not equal to zero. तो ए पोलिनोमियल है क्यूबिक का, जब ए क्यूबिक पोलिनोमियल और इस गिवन पोलिनोमियल को कंपेयर करेंगे तो क्या मिलेगा मुझे, ठीक है, तो हमें मिलेगा यहाँ से ए का वैल्यू टू, ए का वैल्यू टू मिल गया, बी का वैल्यू कंपेयर करेंगे तो वन होगा, और सी जो है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स है, यहाँ कोएफिशिएंट ऑफ एक्स कितना माइनस फाइव है, तो सी का वैल्यू माइनस फाइव हो गया और डी का वैल्यू टू आ गया।
ठीक है। अब इसके तीन जीरो होते हैं, alpha beta gamma, alpha beta gamma. तो यहाँ पे ऑलरेडी तीन जीरो दिया हुआ है, तो आप पढ़ें कि alpha plus beta plus gamma, मतलब सम ऑफ जीरो जो होती है, एक बार मैं इसको याद करा दूं कि सम ऑफ जीरो जो होगा मतलब alpha plus beta plus gamma जो होता है वो माइनस बी बाई ए होता है। एक ये हो गया। उसके बाद alpha into beta into gamma, तीनों जीरो का जो प्रोडक्ट होता है वो होता है आपके पास माइनस डी बाई ए, और दो दो जीरो का प्रोडक्ट का sum अल, sum alpha beta beta gamma plus gamma alpha, इसका होता है आपका सी बाई ए, ठीक है। ये, ये आपको रिलेशन याद रखना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ जो आपको जीरो आया है, ये जीरो जो आया है वो क्या मिल रहा है आपके पास, वन बाई टू है जीरो, वन है, माइनस टू है। तो यहाँ सबसे पहले सम ऑफ जीरो कर लेते हैं। सम ऑफ जीरो करेंगे, जो आया उसको सम करिए, कितना है आपके पास one by two plus one minus two. LCM जब लेंगे तो यहाँ पहले ऐसे कर लेते हैं, वन बाई टू, वन में से टू गया माइनस वन, आ गया आपके पास one minus two by two, that is minus one by two. फिर माइनस वन बाई टू जो हो गया क्या बी बाई ए के बराबर है, यस, देखिए माइनस बी के बराबर है, इसको लिखते हैं माइनस बी बाई ए के बराबर है, तो माइनस बी बाई ए के बराबर है। तो ऐसे भी सम ऑफ जो जीरो था minus b by a means, देखिए यहाँ पर सोल्व करते हैं तो बी का वैल्यू वन है तो माइनस वन बाई टू, तो ये हो गया माइनस बी बाई ए। उसके बाद है प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो में तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, one by two into one और कितना है माइनस टू, मल्टीप्लाई करने पे आपके पास आ गया माइनस टू बाई टू आ गया, तो माइनस टू बाई टू आ गया। देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ जीरो जो होता है वो होता है माइनस डी बाई ए के बराबर हुआ कि नहीं, डी का वैल्यू आपके पास टू है तो ये माइनस हो गया माइनस, और ए जो है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स क्यू है तो यहाँ माइनस डी बाई ए हो गया। ये भी प्रोडक्ट ऑफ जीरो भी वेरीफाई हो गया। अब चलते हैं टू जीरो का प्रोडक्ट है ना, sum of two zero product, sum of two zero product ये होता है आपके पास पर क्या Sum of two zero product आपके पास ये करना है alpha into beta plus beta into gamma plus gamma into alpha. तो alpha into beta one by two गुने वन प्लस, ठीक है, बीटा इंटू गामा तो वन गुने माइनस टू लिखेंगे, प्लस गामा गुने अल्फा माइनस टू गुने वन बाई टू करेंगे। यहाँ से मिला वन बाई टू, यहाँ से मिला माइनस टू, इस कट गया, यहाँ से मिला माइनस वन, तो one by two minus three हो गया। इसको एलसीएम ले लेंगे तो क्या मिलेगा, एलसीएम लेंगे तो नीचे टू वन माइनस सिक्स हो जाएगा, that is minus five by two हो गया। तो देखिए फाइव यहाँ क्या था, सी का वैल्यू माइनस फाइव है, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं माइनस माइनस फाइव, ठीक है। यहाँ पे आपको फार्मूला में होता है क्या, सी बाई ए के बराबर, ठीक है। तो सी बाई, तो यहाँ सी का वैल्यू माइनस फाइव है ही, तो सी बाई ए हो गया। तो देखिए सारे रिलेशन भी वेरीफाई हो गया, तो यहाँ लिख देंगे हेंस वेरीफाइड, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको बनाना है। सबसे पहले क्या करना है, फिर से एक बार रिवाइज कर लेता हूँ इसको। आपको ये पोलिनोमियल दिया हुआ है, ये तीन नंबर्स आपको चेक करना है कि यह पोलिनोमियल का जीरो है कि नहीं, तो इस पर हम वैल्यू निकाल लेंगे पोलिनोमियल का। देखिए पोलिनोमियल का वैल्यू जब हम निकालें तो जीरो इस पर भी आ गया, वन पे भी आ गया और माइनस टू पे भी आ गया। तो इसलिए बोलेंगे कि जो गिवन नंबर्स है वो जीरो हो गए, means one by two, one और माइनस टू आपका जीरो हो गया इस पोलिनोमियल का। उसके बाद क्यूबिक पोलिनोमियल में ये रिलेशन होता है कि sum of zero alpha beta alpha plus beta plus gamma जो होता है minus b by a, alpha into beta gamma minus d by a, alpha beta plus beta gamma और प्लस गामा सी बाई ए होता है। ये सब ए बी सी डी क्या है, कोएफिशिएंट है, ठीक है। तो जो आपको जीरो आया है उसको सम ऑफ जीरो कर लीजिए, और सम ऑफ जीरो करने के बाद अगर माइनस बी बाई ए के बराबर होता है तो आपका वेरीफाई हो जाएगा। उसी तरह प्रोडक्ट ऑफ जीरो भी माइनस डी बाई ए के बराबर होना चाहिए, और sum of two zero product के बराबर क्या होना चाहिए, सी बाई ए के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ सारे कंडीशन वेरीफाइड हो रहे हैं, तो ये टोटल आपको क्या हो गया, वेरीफाइड हो गया। इसी तरह सेम क्वेश्चन नंबर टू है, आसान से इसी तरह आप क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू भी देख सकते हैं, ये गिवन पी एक्स दिया हुआ है, x cube minus four x square plus five x minus two, यहाँ पर P two P one P one और पी वन पे दोनों पे निकालेंगे, ये सब पे पोलिनोमियल का वैल्यू जीरो हो जाएगा। उसके बाद आपको सब कर देंगे, ठीक है। इसी तरह सेम प्रोसेस से आप बनाएंगे, ठीक है। इसी सेम प्रोसेस से आपको बनाना है, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू में क्या करना है, find a cubic polynomial with sum, sum of product of its zeros taken two time and product of its zero और इतना इतना दिया हो रिस्पेक्टली। आपको क्यूबिक पोलिनोमियल फाइंड करना है, क्यूबिक पोलिनोमियल निकालना है, ठीक है, जिसमें आपको सारा दिया हुआ है कि sum of product of zero भी दिया हुआ है, सम भी दिया हुआ है और प्रोडक्ट ऑफ जीरो दिया हुआ है, ठीक है। तो आइए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। सेकेंड नंबर क्वेश्चन आपके पास है, इसमें क्या कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं। Let required cubic polynomial, cubic polynomial जो निकालना है वो हम लिख लेते हैं। Let required cubic polynomial is क्या है, a x cube plus b x square plus c x plus d, ठीक है। ये हमें निकालना है, मैंने इसको लिख लिया। इसमें आपको ए बी सी डी अगर मालूम रहेगा तो आपका क्यूबिक पोलिनोमियल निकल जाएगा। तो ए बी सी डी कैसे मालूम रहेगा, जो गिवन कंडीशन होगा उससे निकल जाएगा। चलिए क्या दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे आपके पास दिया हुआ है सम ऑफ जीरो दिया हुआ है, ठीक है, सम ऑफ जीरो। तो लेट यहाँ से अल्फा बीटा भी कर सकते हैं या डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। आप डायरेक्ट लिखिए sum of zeros, sum of zero कितना होता है, सॉरी कितना दिया हुआ है, सम ऑफ जीरो आपको दिया हुआ है टू, ठीक है। तो क्या आप सम ऑफ जीरो जो होती है क्या फॉर्मूला होता है, सम ऑफ जीरो जो होगा वो आपके पास होता है माइनस बी बाई ए, तो minus b by a equal to two दिया हुआ है, ठीक है। चलिए उसके बाद क्या दिया हुआ है, product of zero, product of zeros, product of zero आपके पास दिया हुआ है कितना, ये दिया हुआ है आपका माइनस फोर्टीन, क्वेश्चन में दिया हुआ है। प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या होता है, प्रोडक्ट ऑफ जीरो जो होगा माइनस डी बाई ए होगा, इक्वल टू माइनस फोर्टीन है, ठीक है। चलिए उसके बाद है आपके बाद sum of, sum of the product of zero, product of zero taken two, taken two time, two time, ये आपका दिया हुआ है कितना, ये दिया हुआ है माइनस सेवन, और ये किसके बराबर होता है बोलिए, ये होता है आपका c by a, c by a equal to minus seven दिया हुआ है।
तो आपको यहाँ देखना है कि यहाँ में तीनों में, तीनों रिलेशन में ए नीचे है, यहाँ भी ए है, यहाँ भी है, यहाँ भी ए है। तो इसको आप ऐसे कर लीजिए, टू को टू बाई वन लिखेंगे, ऐसे कर लेंगे, माइनस फोर्टीन को माइनस फोर्टीन बाई वन लिखेंगे और ए को माइनस वन लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ क्लियरली देख सकते हैं कि यहाँ पे ए तीनों में इक्वल है, ए तीनों में क्या है, इक्वल है, ए का वैल्यू वन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से जब रिलेशन कंपेयर करेंगे तो आप आसानी से ए बी सी डी का वैल्यू लिख सकते हैं। तो लिखेंगे बाय कंपेयरिंग, तो कंपेयरिंग करने के बाद आप लिख सकते हैं ए का वैल्यू वन आ गया आपके पास, बी का वैल्यू देखिए कितना हो रहा है, बी देखिए minus b equal to two है तो b equal to minus two हो जाएगा। सी का वैल्यू बता दीजिए, सी कितना देखिए, c equal to clearly minus seven दिया हुआ है और देखिए यहाँ पर minus d equal to minus fourteen है, तो इसलिए डी का वैल्यू हम डायरेक्ट क्या लिख देते हैं, फोर्टीन लिख देंगे, ठीक है। अब आपको इसमें पुट कर देना है, hence cubic polynomial polynomial is क्या हो जाएगा, ए की जगह पे वन रखना है तो वन एक्स क्यू, ठीक है, प्लस बी की जगह पे लिखना है minus two x square, C की जगह पे लिखना है माइनस सेवन एक्स और डी की जगह लिखना है फोर्टीन। इसको बढ़ा दीजिएगा, मिल जाएगा वन सिंपल एक्स क्यू हो जाएगा तो माइनस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा minus seven x plus fourteen. This is the required cubic polynomial. तो इस इतना आसानी से आप क्वेश्चन बना सकते हैं। आपको जो रिलेशन दिया हुआ उससे कंपेयर कर लीजिए और उसके बाद आपको ए बी सी डी का वैल्यू निकाल के इसमें पुट कर दीजिए, ठीक है। सेकेंड और भी मेथड है इसको, एक और जनरल है, डायरेक्ट फार्मूला से भी होता है। ये होता है आपका लिखना है एक्स क्यू, ठीक है, minus sum of zero alpha plus beta plus gamma का एक्स स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद होता है फिर से आपका आ जाएगा plus alpha into beta, beta into gamma plus gamma into alpha, ठीक है। ये होता है आपका इंटू एक्स हो जाएगा, फिर minus alpha into beta into gamma, ठीक है। इस फार्मूला को भी यूज करके आप बना सकते हैं, ठीक है। इस फार्मूला को भी डायरेक्ट रख के इस पे बना सकते हैं। जैसे एक्स क्यू हो गया तो यहाँ पे आपको लिख देना है, यहाँ पे एक्स क्यू हो गया, और सम ऑफ जीरो दिया हुआ alpha beta gamma, alpha plus beta gamma कितना देखिए, देखिए टू दिया हुआ है, तो यहाँ से आपका माइनस टू एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। अल्फा बीटा गामा दो दो जीरो का प्रोडक्ट का सम दिया हुआ ये है माइनस सेवन, तो लिखेंगे माइनस सेवन एक्स, और ये माइनस में ऑलरेडी है, लेकिन product of zero minus fourteen है, तो माइनस माइनस कितना हो गया, प्लस में फोर्टीन। देखिए ये भी एक तरीका है डायरेक्ट निकालने का क्यूबिक पोलिनोमियल, ठीक है। तो ये टू नंबर क्वेश्चन आए, आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए अब देखते हैं question number three. Question number three क्या कर रहा है, If the zeros of the polynomial x cube minus three x square plus x plus one are a minus b, a, a plus b, find a and b। ठीक है, इस क्यूबिक पोलिनोमियल का जीरो दिया हुआ है तो आपको a और b का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो कैसे बनाएंगे, चलिए इसको थ्री नंबर क्वेश्चन को भी बना लेते हैं हम लोग। गिवन पोलिनोमियल क्या है, पी एक्स इक्वल टू दिया हुआ है आपके पास x cube minus three x square plus x plus one, ठीक है। यहाँ पे जीरो क्या है, जीरो आर दिया हुआ है आपके a minus b a a plus b, ठीक है। इसमें जीरो दिया हुआ है, that means alpha beta gamma दिया हुआ है, कोई भी अल्फा बीटा गामा हो सकता है। तो आप कैसे निकालेंगे, तो देखिए ये जो आपको जीरो दिया हुआ है तो हम रिलेशन पे रखेंगे। यहाँ सबसे पहले कंपेयर करेंगे तो इसमें आप देख सकते हैं क्या होगा। यहाँ पे ए बी सी की बात करेंगे तो यहाँ पे ए क्या देख रहे हैं, कंपेयर करेंगे तो ए इक्वल टू वन हो गया, ए ए अलग है, यहाँ का ए अलग है, बी का वैल्यू कितना है माइनस थ्री है, सी के जगह पे क्या वन हो जाएगा, सी के वैल्यू वन और डी का वैल्यू वन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सम ऑफ जीरो निकाल करिए, सम ऑफ जीरो क्या होगा, sum of zeros that is a alpha plus beta plus gamma, ठीक है, इतना इक्वल टू क्या होगा बोलिए, तो ये होता है सम ऑफ जीरो जो होता है कितना होता है बताइए, माइनस बी बाई ए, ये माइनस बी बाई ए के बराबर होता है, तो लिखेंगे माइनस बी बाई ए के बराबर, डेट इज ए, यहाँ बी का वैल्यू कितना माइनस थ्री है, तो माइनस माइनस यहाँ थ्री हो गया और ए के जगह पर वन हो गया, डेट इज थ्री हो गया। तो alpha plus beta plus gamma जो हो गया थ्री हो गया, और यहाँ से देखिए यही तो जीरो है, इस जीरो को यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे, अल्फा का जगह ए माइनस बी लिख देते हैं, तो लिखेंगे a minus b plus a plus a plus b equal to three हो गया। यहाँ से बी से बी कट गया, तो यहाँ से मिला मुझे three a equal to three, तो यहाँ से ए का वैल्यू बोलिए, यहाँ से ए का वैल्यू कितना हो गया थ्री बाई थ्री कट के वन, तो ए का वैल्यू मेरे पास वन आ गया, ठीक है। अब एक और कोई रिलेशन पे चलेंगे, ठीक है, और उस पर हम लोग बनाएंगे।
तो एक और रिलेशन हम ले लेते हैं, प्रोडक्ट ऑफ जीरो। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज, तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो क्या होता है, ये पढ़े होंगे माइनस डी बाई ए, ठीक है। तो माइनस डी वन हो गया, minus one by one, that is minus one के बराबर हो गया। यहाँ प्रोडक्ट ऑफ जीरो जो दिया हुआ है उसको प्रोडक्ट कर लीजिए। देखिए ए का वैल्यू आपके पास वन आ गया तो आप ऐसे लिख सकते हैं अल्फा इंटू बीटा, बीटा के जगह पे क्या वन ही रहेगा और गामा का जगह पर वन प्लस बी, ऐसे करके लिख लिए हम लोग, इक्वल टू माइनस वन लिख लिए। यहाँ सोल्व करेंगे तो वन माइनस बी, ठीक है, बचा, और वन प्लस बी बचा, equal to minus one. A identity भी बन गया है A minus B A plus B के फॉर्म में, तो लिखेंगे ए माइनस बी का A square equal to minus one. A इधर जाएगा तो क्या बनेगा बताइए, B square equal to two हो गया। देखिए बी प्लस हो गया इधर, इधर प्लस हो गया, दैट इज यहाँ से बी का दो वैल्यू मिला, प्लस माइनस रूट टू लिखना है, ठीक है। तो यही तो आपको निकालना था, ठीक है। तो यहाँ से आपका वैल्यू जो है वो निकल चुका है, लिख देंगे हेंस ए इक्वल टू कितना आ गया, ए इक्वल टू वन आ गया, और बी का वैल्यू प्लस रूट टू और माइनस रूट टू, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये थ्री नंबर क्वेश्चन आसानी से बन गए। आइए क्वेश्चन नंबर फोर पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, और मैं बता दूं कि हमारे चैनल के थ्रू आप क्लास टेंथ का फुल कोर्स कर सकते हैं, तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे चैनल पे अच्छे कंटेंट मिलेंगे, हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन मिलेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं, क्या कर रहा है, if two zero of the polynomial इतना इतना आर इतना, फाइंड अदर्स जीरो। टू जीरो दिया हुआ है और बाई क्वाड्रेटिक दिया हुआ है, by quadratic polynomial other two zero निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, ठीक है। चलिए इसको भी सोल्व करते हैं, इसको भी लिख लेते हैं हम लोग। पी एक्स इक्वल टू कितना दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर फोर है, ठीक है। गिवन है P x equal to x to power four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five, ठीक है। ए जीरो दिया हुआ है, जीरोज आर कौन कौन है, एक है आपका two plus root three and एक दिया टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। तो देखिए ये जो जीरो दिया हुआ है ठीक है। तो यहाँ से जो फैक्टर होगा, एक फैक्टर क्या होगा, तो यहाँ ये जीरो जीरो that is यहाँ से लिखा हुआ है कि x minus two plus root three, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, and x minus two minus root three, ठीक है, ऑल्सो फैक्टर, ठीक है। यहाँ पे जब भी एक्स इक्वल टू टू होता है तो एक्स माइनस टू, ठीक है, और एक्स माइनस टू इसका क्या फैक्टर हो जाता है, और इसका प्रोडक्ट भी फैक्टर होता है, ठीक है। ऑल्सो लिख देंगे, ऑल्सो ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, x minus two plus root three, ठीक है, into x minus two minus root three, इसका प्रोडक्ट करते हैं तो क्या मिलेगा, ऐसे लिखेंगे इसको हम, x माइनस टू, ठीक है, माइनस रूट थ्री, और यहाँ से आ गया आपका x minus two plus root three, ठीक है। अब यहाँ तक हम क्या बनाए, इसको बना लेते, इसको मान लेते ए, इसको मान ले बी, इसको ए और बी, देखिए आइडेंटिटी भी बन गया। That is कौन सा आइडेंटिटी लगाएंगे, ए माइनस बी और ए प्लस बी। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, एक्स माइनस टू का square a square minus b square, तो रूट थ्री का ए स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से जो मिला x square plus four minus four x और माइनस में थ्री, सोल्व करेंगे तो कितना मिलेगा, x square minus four x plus one. तो ये जो आपका क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल आया ये भी आपको फैक्टर हो जाएगा, हेंस बोल देंगे, hence x square minus four x plus one is also factor, also factor of क्या बोलेंगे, factor of polynomial P x. अब यहाँ जो फैक्टर हो गया तो आप ऑलरेडी क्वेश्चन ये आपका एक्सरसाइज में बना चुके हैं कि इस फैक्टर से इस फैक्टर से ये जो पोलिनोमियल दिया हुआ है इस पोलिनोमियल को डिवाइड करना है तो क्वेश्चन आपका क्वाड्रेटिक आएगा। आइए डिवाइड कर लेते हैं। उसके बाद जब आएगा उसको फिर हम फैक्टर करेंगे तो आपको अदर टू जीरो निकल जाएगा। तो डिवाइड करना है x square minus four x plus one से किसमें, x four minus six x cube minus twenty six x square plus one thirty eight x minus thirty five, ठीक है। चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक्स फोर काटना है तो आप एक्स स्क्वायर से लगाइए, यहाँ पे क्या मिलेगा, तो यहाँ मिलेगा x four minus four x cube plus x square. Sign change करना जरूरी है, माइनस हो गया, ये प्लस बन गया, ये माइनस हो गया, ये दोनों कैंसिल हो गए। अब देखिए यहाँ सिक्स माइनस सिक्स में प्लस फोर घटेगा तो माइनस टू एक्स क्यू लिखा जाएगा, और यहाँ दोनों जुड़ के minus twenty seven x square हो गया, प्लस वन थर्टी एक्स हो गया, माइनस थर्टी फाइव। फिर माइनस टू एक्स से गुना करेंगे तो माइनस टू एक्स क्यू हो गया और प्लस में एट एक्स स्क्वायर हो गया। ठीक है, ये दोनों को इंटू करेंगे तो फिर माइनस टू एक्स हो गया। ठीक है, साइन चेंज किए, ये प्लस बन गया, ये प्लस है तो माइनस और ये माइनस है तो प्लस, कैंसिल हो गया। यहाँ से थर्टी फाइव हो जाएगा माइनस में, माइनस में थर्टी फाइव एक्स स्क्वायर। ठीक है, यहाँ से ये करेंगे तो कितना मिल जाएगा, वन थर्टी एट और टू, तो हो जाएगा वन फोर्टी एक्स और माइनस में थर्टी फाइव। ठीक है, माइनस थर्टी फाइव से लगा देंगे तो लिख देंगे minus thirty five x square plus one forty x minus thirty five. ठीक है, साइन चेंज कर लेना है, टोटल के टोटल टर्म कैंसिल हो गया, जीरो आ गया। तो देखिए another factor x square minus two x minus five आया। अब इसको फिर से आपको फैक्टर करना है, x square minus two x minus thirty five. Solve करेंगे तो क्या मिलेगा, x square middle term split करके आप जानते हैं, तो इसको ऐसे लिखिएगा seven x plus five x minus thirty five. यहाँ से दो मिल जाएंगे, एक एक्स माइनस सेवन हो गया यहाँ पे plus five x minus seven. ठीक है, यहाँ से एक्स माइनस सेवन और एक्स प्लस फाइव। अब इस पोलिनोमियल के ये फैक्टर है तो इसके बराबर भी जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से लिख सकते हैं that is x minus seven और x plus five equal to zero. तो यहाँ से x minus seven equal to zero, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू सेवन मिला। इसी तरह फिर से यहाँ x plus five equal to zero, तो एक्स का वैल्यू माइनस फाइव मिला, तो ये अदर जीरो आपका मिल गया। तो यहाँ से लिख देंगे hence other two zero zeros are कितना हो गया, एक आ गया seven and minus five. Other two zero आपका सेवन और माइनस फाइव आ गया, और पहले से तो टू जीरो दे ही दिया हुआ ही था, इस तरह के बाई क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल के फोर जीरो निकल गया। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर फोर आपका सोल्व हो गया। चलिए लास्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। लास्ट नंबर क्वेश्चन क्या है, If the polynomials x four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten is divided by another polynomial x square minus two x plus k, the remainder comes out to be x plus a. Find k and value. जब इस पोलिनोमियल से इस पोलिनोमियल को डिवाइड किया गया तो रिमाइंडर ए आए हैं। उसके बाद आपको के और ए का वैल्यू निकालना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम गिवन पोलिनोमियल जो दिया उससे डिवाइड करते हैं। क्या क्या करना है देखिए, यहाँ पे यहाँ डिविडेंड के रूप में आपके पास क्या दिया हुआ है, फाइव नंबर क्वेश्चन, ठीक है, दिया हुआ है आपके पास P x, P x equal to कितना है, x to power four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten, ठीक है। और यहाँ जी एक्स दिया हुआ है x square minus two x plus k, ये लिखने की भी जरूरत नहीं है, आप लिख भी सकते हैं नहीं लिख सकते, ठीक है। चलिए तो यहाँ से आपको डिवाइड करना शुरू करना है। X square minus two x plus k से डिवाइड कीजिए किसको, x to power four minus six x cube plus sixteen x square minus twenty five x plus ten, ठीक है। डिवाइड करते हैं, सबसे पहले क्या लगाएंगे, एक्स स्क्वायर से, ठीक है, यहाँ एक्स स्क्वायर से लगाएंगे तो एक्स स्क्वायर लगाएंगे तो एक्स फोर हो गया माइनस टू एक्स क्यू हो गया और हो गया प्लस के एक्स स्क्वायर। साइन चेंज करना है, ये माइनस बन गया, ये प्लस बन गया, ये माइनस हो गया, ये कैंसिल हो गया। यहाँ से देख सकते हैं माइनस सिक्स में प्लस टू होगा तो आ जाएगा माइनस फोर एक्स क्यू, ठीक है। और यहाँ से देखिए यहाँ पे x square x square term है, लेकिन इसको ऐसे लिखेंगे आप सोलह माइनस के, सोलह माइनस के का एक्स स्क्वायर लिख दिए, minus twenty five x plus ten लिख दिए, ठीक है। उसके बाद लिखेंगे माइनस फोर एक्स क्यूब काटना है तो माइनस कितना लगाएंगे बोलिए, माइनस फोर एक्स से डिवाइड करते हैं तो ये माइनस फोर एक्स क्यूब हो गया, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा minus minus plus eight x square, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा माइनस फोर के एक्स हो गया। चलिए अब यहाँ से ये साइन चेंज करना है, प्लस बन गया, ये माइनस हो गया, ये प्लस बन गया, कैंसिल हो गया। अब यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना है। अब से देखिए सिक्सटीन एक्स स्क्वायर इसको तोड़िएगा तो आपके पास sixteen x square minus k x square है, है ना। तो इसमें से आपको एट एक्स स्क्वायर घट जाएगा तो बच जाएगा only eight x eight minus, ऐसे भी लिख सकते हैं eight minus k, eight minus k का x square, eight minus k bracket x square लिख सकते हैं।
उसके बाद आपको यहाँ से क्या बचा, यहाँ से बच गया, यहाँ पर देखिए यहाँ पे ये प्लस बन गया और एक्स कॉमन है तो आप ऐसे इसको लिख सकते हैं, ठीक है। प्लस कर लिए तो ये, ये प्लस हो गया है, तो फोर के माइनस ट्वेंटी फाइव ऐसे लिख सकते हैं, फोर के माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स हो गया और प्लस में टेन उतर गया। अब यहाँ से डायरेक्ट आप एट माइनस के लगा दीजिए, एट माइनस के, तो एट माइनस के से करें तो एट माइनस के का एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब यहाँ से एट माइनस के से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, एट माइनस के से माइनस टू एक्स से मल्टीप्लाई करना है तो एक्स तो आएगा ही, और माइनस है माइनस रहने दीजिए यहाँ पे, ठीक है, माइनस हो गया, और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो अंदर में क्या हो जाएगा, सिक्सटीन माइनस टू के, एक्स लगा देना है, और क्या बच गया, फिर आ गया आपके पास के से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आ गया एट के माइनस के स्क्वायर, ठीक है। साइन चेंज कर लीजिए, ये पूरा टर्म आपका माइनस बन गया, ये प्लस बन गया, ये माइनस हो गया, ठीक है, एट के हो गया और ये प्लस बन गया, तो ये दोनों पूरा कैंसिल हो गया। अब यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना है, ये पूरा टर्म प्लस में है, ठीक है, प्लस में है, तो यहाँ से देखिए फोर के में से टू गया तो टू के हो गया, और यहाँ पर हो गया माइनस में आपका नाइन, टू के माइनस नाइन एक्स हो गया, ठीक है। यहाँ ध्यान देना है आपको क्या होगा, प्लस में टेन उतर गया और माइनस में एट के और प्लस में के स्क्वायर यहाँ से आ गया, ठीक है, ये आपका यहाँ से आ गया। दैट इज अब ये डिवाइड नहीं होगा, यहाँ डिवाइजर से इसकी डिग्री कम हो गई है। अब इसको कंपेयर किए, यहाँ पे जो आ गया है this is the format of, लिखेंगे this is form of x plus a, x plus a के फॉर्म हो गया। तो यहाँ से आपको कैसे लिखना है फिर से देखिए, दैट इज आप लिख सकते हैं कि टू के माइनस नाइन एक्स, ठीक है, इतना plus ten minus eight k plus k square इतना equal to x plus a. अब यहाँ से कंपेयर करना है, कंपेयरिंग बोथ साइड्स, तो कंपेयरिंग करने पे देखिए यहाँ पर लिख सकते हैं, देखिए एक्स का कोएफिशिएंट यहाँ ये टू के माइनस नाइन है, इधर एक्स का कोएफिशिएंट वन है, तो लिखेंगे टू के minus nine equal to one, तो टू के equal to one plus nine, two k equal to ten, तो के इक्वल टू फाइव, के का वैल्यू फाइव आ गया।
अब यहाँ से यहाँ से फिर लिखें के का वैल्यू फाइव हो गया, तो यहाँ से फिर ये कंपेयर करेंगे तो यहाँ लिखे ten minus eight k plus k square equal to a है। यहाँ से वैल्यू पुट करें टेन और के के जगह पे फाइव रखना है और फाइव का स्क्वायर इक्वल टू ए मिल जाएगा। यहाँ से मिल जाएगा टेन माइनस फोर्टी प्लस कितना हो जाएगा twenty five equal to a. तो यहाँ से आ गया thirty five minus forty equal to a, that is a का वैल्यू आ गया माइनस फाइव। तो इस तरह के आपका ए और वैल्यू ए और के का वैल्यू निकल गया। तो हमने आज miscellaneous question optional exercise 2.4 का सारे क्वेश्चन सोल्व कर लिए। I hope सारे क्वेश्चन आप आसानी से समझ गए होंगे। और हमारे चैनल पे एनसीईआरटी का टोटल एक्सरसाइज टोटल चैप्टर का सॉल्यूशन मिलेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कराया जाएगा जो बोर्ड मॉडल होंगे। तो इसके चलते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर लीजिएगा। Thank you.